हे गाइस देखो कुछ कुछ ऐसे पेनी स्टॉक्स रहेंगे जिनके ऊपर मैं स्टडी कर रहा हूँ, उसके ऊपर मैं आपको थोड़ी बहुत जानकारी देने जा रहा हूँ, लेकिन याद रखिए खरीदने बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट कीजिएगा सर। क्यों? क्योंकि सर देखो, अगर प्रॉफिट होगा तो आपके जेब में जाएगा, जब लॉस होगा तो भी आपके जेब में जाएगा सर। तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपको जानना चाहिए, है कि नहीं? बिल्कुल जानना चाहिए सर। तो ये आपका हक होता है सर कि जानना चाहिए, नहीं तो कल के डेट में पैसा दस गुना हो गया तो मज़े मज़े में चले जाओगे कि भाई हाँ अच्छा है, फिर कल के डेट में दूसरे कंपनी में पैसा लगा दोगे वो आपका पैसा ज़ीरो कर देगा तो सारा चला जाएगा सर। तो कहने का मतलब होता है सुनो सबकी, करो अपनी मन की, क्योंकि ये कोई रिकमेंडेशन एडवाइस या टिप्स नहीं होता सर। ये मैं आपको वीडियो से पहले दो मिनट टाइम लेके समझा दे रहा हूँ। और जितने लोगों को ये बकवास लग रहा है कृपया करके अपना चेहरे के साथ अपना पोर्टफोलियो देख लीजिएगा, पता चल जाएगा कि ये बकवास है या खास है, कितना प्रॉफिट आपने कमाया है जीवन भर में पता चल जाएगा सर। अगर अच्छा प्रॉफिट कमाया है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं कमाया है तो सर ये डिस्क्लेमर आपका काम आएगा। क्यों? क्योंकि अभी भी आप गलत रास्ते पे गलत डिसीजन लेते हुए चल रहे हो सर, इसलिए ठीक है। अब आइए आ जाते हैं मुद्दे की बात पे सर। तो अगर आप देखिएगा तो मैंने एक साल पहले सर एक वीडियो बनाया था 2023 में, देख सकते हो अगस्त में मैंने ये वीडियो बनाया था, जहाँ पर मैंने बोला था करोड़ों, यहाँ देख सकते हो करोड़ों के मालिक ने ख़रीदा, ठीक है, तेज़ दौड़ने वाला छोटा बजाज फाइनेंस। तो ये कंपनी के बारे में सर मैंने रिसर्च किया था एक साल पहले, जो मुझे ठीक ठाक लगा था तो मैंने आपको बताया था, लेकिन पिछले एक साल से सर ये स्टॉक गिरे जा रहा है, गिरे जा रहा, ठीक है, देख लीजिए।
हो सकता है कि आने वाले दस बीस सालों में ये भी बजाज फाइनेंस जैसा रिटर्न निकाल के दिखाते बजाज फिनसर्व जैसा। गिरावट Market का एक पार्ट है, याद रखिएगा।
एक मिनट में थोड़ा ज़्यादा फास्ट हो गया, सॉरी, माफ़ कीजिएगा।
कोई भी टाटा करते तो हो सकता है कि आने वाले दस बीस सालों में ये भी बजाज फाइनेंस जैसा रिटर्न निकाल के दिखाते बजाज फिनसर्व जैसा। गिरावट Market का एक पार्ट है, याद रखिएगा। कोई भी टाटा ग्रुप के भी बहुत सारे स्टॉक्स गिर जाते हैं, बिरला के भी गिर जाते हैं भाई, अदानी के भी गिर जाते हैं, बिल्कुल किसका नहीं गिरता। तो बड़े बड़े स्टॉक्स खरीदो या छोटे छोटे स्टॉक खरीदो, बड़े और छोटे में कोई भेदभाव नहीं रहता, हम सब बराबर हैं। उसी तरीके से स्टॉक Market में भी सारे कंपनियां बराबर हैं, जो अच्छा काम कर रही है बस उसको खरीदो लंबे समय के लिए। तो ये रहा सर फाइनेंस सेक्टर का, देखेंगे ये देखिए।
ठीक है, तो ये कंपनी जब मैंने आपको बताया था तब लगभग सर ये 567 में देखने को मिल रहा था, और एक साल बाद देखते हैं क्या हाल है इसका। तो यहाँ पर मैंने बताया था सर आपको 567, देख लीजिए, और ऊपर ही मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैंने ये वीडियो बनाकर आप लोगों को बताया था सर, देख लीजिए 2023 अगस्त में मैंने वीडियो बनाया था, और एक साल बाद सर ये स्टॉक्स में केवल आपको गिरावट ही देखने को मिला। जब से मैंने वीडियो बनाया तब से ये 10% और गिर चुका है। मैंने आपको बोला था कि गिरावट एक बाज़ार का पार्ट होता है, और आज भी मैं आपको बोलूँगा कि सर देखो एक साल से ये स्टॉक नहीं चला, नहीं चला, उल्टा गिरा हुआ है, मैंने एक साल पहले बताया था, और एक साल बाद भी मैं आपको बताऊँगा सर ठीक है स्टॉक गिरा है और नहीं चला, इसका मतलब ये नहीं कि ख़राब है सर। जिस दिन चलना स्टार्ट करेगा उस दिन दिमाग ख़राब कर देगा सर ये कंपनी, आपका दिमाग हैंग करना स्टार्ट करेगा सर, इतना मतलब लोड आपका माइंड जो है ना वो बेयर नहीं कर पाएगा।
हो सकता है कुछ स्टॉक एक साल लेते हैं, कुछ स्टॉक दो साल लेते हैं, कुछ स्टॉक तीन साल लेते हैं, लेकिन लेने के बाद सर जब वो चलना स्टार्ट करते हैं ना तो बहुत भयंकर तरीके से भागना स्टार्ट करते हैं सर। तो एक साल पहले भी मैंने इसके ऊपर आपको अपडेट दिया था और आज भी मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ सर, ठीक है। समझोगे तो आप भी टेंशन नहीं लोगे, नहीं तो कुछ लोग बोलते हैं सर एक साल हो गया कुछ नहीं हुआ, दो साल हो गया कुछ नहीं हुआ। सर इन्वेस्टमेंट में थोड़ा टाइम तो लगता है सर। और ये बस सर मैं आपको याद दिला रहा हूँ, मतलब एक तरीके से रिवीजन करवा रहा हूँ सर। और ये जो कंपनी अगर आप देखोगे तो सर फाइनेंस सेक्टर में काम करती है, फाइनेंस सेक्टर में काम करती है सर। इन्वेस्टमेंट टाइप का सर इनका बिजनेस है सर। पहले इनका नाम अलग था, Mungippa industry limited sir, security या इसी तरीके से कुछ नाम था सर इनका शायद। ये लोग काम ही यही करते हैं सर। यहाँ देख सकते हो बिजनेस क्या है इनका, investment activity, investment research, investment banking, wealth management sir. और ये इस टाइप के बिजनेस करते हैं जो लगभग फ्यूचर ओरिएंटेड है सर। देखिए कंपनी ने अपने नेम नाम को भी बदल लिया है सर। शायद इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाया होगा, बस ढूंढना पड़ेगा। और ये कंपनी 35 वेंचर के साथ जो है ये जुड़ी हुई है 500 बोरोवर को सर सर्विस देने के लिए। और इनके पास बिजनेस पार्टनर कौन से कौन से है sir, A P L Apollo tube, यहाँ देख सकते हो sir, A P L Apollo steel pipe जो कि इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी है, जो 55% Market शेयर लेके बैठा हुआ है सर, ठीक है। यहाँ देख सकते हो सर, बजाज इलेक्ट्रिकल आपको देखने को मिल जाएगा, देनहर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, हिंदुस्तान जिंक आपको देखने को मिल जाएगा, जे एस पी एल देखने को मिल जाएगा, वेदांता देखने को मिल जाएगा। ये वो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं सर जो stockmarket के अंदर बड़े लेवल में काम करती है। और सर यहाँ पे देखोगे तो ए पी एल अपोलो ग्रुप, जो ए पी एल अपोलो है, उन्होंने सर 56% यहाँ देख सकते हो 56% स्टेक सर एस जी फिनसर्व में उन्होंने खरीदा। तो ये है छोटी कंपनी, लेकिन इनके ऊपर है सर बहुत बड़े प्लेयर का हाथ। तो ये हो जाता है सर कंपनी का एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज, ये हो जाता है कंपनी का एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज। अगर आप एक कोई बिजनेस कर रहे हो सर और अंबानी ने बोल दिया कि भाई तुम बिजनेस करो हम देख लेंगे, तो सोचो आपके बिजनेस को ग्रो करने से कौन रोक सकता है? कोई नहीं रोक सकता सर। उसी तरीके से भाई ए पी एल अपोलो बहुत बड़ी कंपनी है सर, इससे मतलब 55% Market शेयर लेके बैठा है, कोई टिक ही नहीं पा रहा है सर इसके सामने। सोचो कंपनी के मैनेजमेंट वगैरह चेंज हुए हैं और सडन कंपनी के पास सर लगभग 2-3 करोड़ से लगभग 747 करोड़ का तो सर कंपनी के पास रिजर्व आ गया। और लोग बोलेंगे सर कंपनी का बोरिंग भी तो बढ़ गया 957 करोड़। हाँ तो सर फाइनेंस वाली कंपनी है, अगर फाइनेंस वाली कंपनी बोरिंग नहीं लेके चलेगी तो बेइज्जती नहीं हो जाएगा? हाँ बेइज्जती नहीं हो जाएगा सर। शादीशुदा लोग बिना बीवी के घूरेंगे तो कैसे लगेगा सर या हस्बैंड का। उसी तरीके से सर फाइनेंस वाली कंपनी हो के अगर ये मान लेते हैं लोन नहीं लेते तो फिर तो सर समझ रहे हो ना, मतलब, मतलब ही नहीं बनता तब तो सर, तब तो सर इस कंपनी को डिलिस्ट हो जाना चाहिए, है कि नहीं? चाय का दुकान खोल देना चाहिए तब। याद रखिएगा जितने भी फाइनेंस से रिलेटेड कंपनी है उनके पास डेट होना ही होना चाहिए सर। क्यों? क्योंकि सर उनका काम ही वही है, उनका काम ही वही है सर। ऐसा अभी इरिडा क्या करता है सर, इरिडा कहीं से पैसे लेता है, लेता है, फिर उसके बाद दूसरों को देता है। बजाज फाइनेंस क्या सर पैसे छापता है, वो भी एक तरीके से पैसे लेता है दूसरों को देता है सर। तो ये इनका एक बिजनेस मॉडल होता है, इस वजह से इनको लोन लेना पड़ता है। और जिस Penny stock के तलाश में आप वीडियो देखने आए थे वो ये कंपनी है सर, वो ये कंपनी है जिस कंपनी का नाम है Ladderup Finance Limited. Ladderup Finance Limited sir, बहुत खतरनाक है, बहुत खतरनाक है। तीसरी बार भी सेम डायलॉग मारता हूँ क्या? बहुत खतरनाक है, समझ जाओ यार, ठीक है। बहुत मेहनत से मिलती है ऐसी चीज़ें, बहुत रिसर्च करने के बाद, बहुत टाइम लगता है सर ऐसी चीज़ों को ढूंढने के बाद, ठीक है सर। पिछले पाँच सालों में इस कंपनी ने केवल 82% का रिटर्न निकाल के दिया है और आज ही लगभग ये 6% भागा है या पिछले पाँच दिन में। तो पिछले पाँच दिन का अगर हटा देते हैं सर रिटर्न, तो इस कंपनी ने कुछ खास रिटर्न निकाल के नहीं दिया पिछले पाँच सालों में, केवल 30%। और यही हमारे लिए सर बहुत फ़ायदे वाली चीज़ होने वाली है। पिछले पाँच सालों से ये स्टॉक नहीं चला तो लोग बोलेंगे भाई पिछले पाँच सालों से नहीं चला तो हाँ तो चलने वाली है सर, समझो ना, तो बनने वाली है कंपनी, समझो ना, नहीं चला है तो चलेगा, और जो चल चुका है सर वो क्या चलेगा, जो चल चुका है और क्या चलेगा सर, समझ लीजिए। देखिए ये कंपनी है स्ट्रॉन्ग सर, कंपनी इन्वेस्टमेंट के लिए काम करती है, लिस्टेड और अनलिस्टेड दोनों सिक्योरिटीज़ में सर ये कंपनी काम करती है, ठीक है। ये कंपनी इन्वेस्टमेंट के लिए काम करती है और वेल्थ मैनेजमेंट बहुत सारी चीज़ों के लिए कंपनी काम करती है। बहुत छोटी कंपनी सर, 78 करोड़ का। तो अगर आप खरीद रहे हो तो अपने रिस्क के ऊपर खरीदिएगा, क्योंकि मैं आपको कोई रिकमेंडेशन, एडवाइस या टिप्स नहीं दे रहा हूँ सर। कल के डेट में आपका पैसा जीरो हो जाएगा तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी केवल आप लेते हो, या आपका पैसा दस गुना हो जाएगा फिर भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप लेते हो सर। क्यों है कि नहीं? फ़ायदा भी तो आपको होगा तो लॉस भी तो आपको होगा। केवल 78 करोड़ की कंपनी है सर, कुछ भी हो सकता है। देखिए ये 78 करोड़ की कंपनी है, बैलेंस शीट में अगर आप देखो तो कंपनी के पास सर बोरिंग है 14 करोड़ का, लेकिन सर कंपनी के पास है 64 करोड़ का रिजर्व। अगर ये बोरिंग नहीं रहता तो समझ लीजिए कि ये स्टॉक अगर ज़्यादा से ज़्यादा गिरता है तो यहाँ से 20% गिरता है सर। मतलब ये मान के चले कि 64 करोड़ और ये 14 करोड़ को अगर माइनस कर देते हैं तो लगभग जो एक महीने पहले वाले प्राइस पे ये कंपनी चल रहा था वो इसका फेयर वैल्यू होगा सर, ये मान लेते हैं हम। मतलब जितना कंपनी का वैल्यू नहीं है उतना तो कंपनी ने रिजर्व रखा हुआ है सर। ये कंपनी इन्वेस्टमेंट के लिए काम करती है, जो कि ये कंपनी बोल रही है company is in the business of, यहाँ देख सकते हो इन्वेस्टिंग सिक्योरिटी में sir, securities of listed and unlisted company दोनों में काम करती है sir. Short term long term जो कंपनी को ठीक लगता है वो करती है sir company. Company's investment portfolio diversified across the various sector, बहुत सारे सेक्टर में कंपनी ने अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर रखा है। जैसे देखेंगे तो बताया जा रहा फाइनेंस, ठीक है, फाइनेंशियल सर्विस में, हेल्थ केयर में, रिटेल में, पैकेजिंग में, क्यू एस आर में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, रियल स्टेट में, ये सारी चीज़ों में सर कंपनी डील करती है। Investment banking, capital market, wealth management, project finance and growth, ये हर चीज़ में सर कंपनी जो है काम करती है। मतलब वो सारे फील्ड में डाइवर्सिफाई करके काम करती है सर कंपनी। कंपनी इतनी छोटी सी पिद्दी कंपनी है कि भाई कंपनी मतलब एक दिन का खाना जुटा ले तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन सर ये कंपनी देखो तो इंटरनेशनल मार्केट में काम करती है, वो भी सर दुबई तक पहुंच गई है कंपनी। सोच लो, सोच लो, जो कंपनी एक्सपोर्ट मार्केट में काम करना स्टार्ट कर देती है वो छोटी कंपनी होने से बहुत अच्छा रहता है सर। ये कंपनी लगभग फ़ी इनकम से भी काफ़ी ज़्यादा पैसा कमा लेती है सर, फ़ी इनकम से, ठीक है। एडवाइजरी वगैरह से भी कंपनी काफ़ी अच्छा पैसा कमा लेती है सर। कंपनी के दो सब्सिडरी कंपनी है सर जो प्राइवेट लिमिटेड है, जो इसी कंपनी के लिए पूरी तरीके से काम करती है सर, और इसी कंपनी का कंट्रोल है उसके ऊपर, प्राइवेट लिमिटेड के ऊपर सर। जो भी वो कंपनी प्रॉफिट करती है सर वो उनको डायरेक्ट उनको मिलता है सर।
ऐसा रहता है। और कंपनी अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए और फोकस कर रही है सर ये कंपनी। अब लोग बोलेंगे कि यार ये वेल्थ मैनेजमेंट वाला या फाइनेंस वाले कंपनी पे आजकल के डेट में इतना फोकस क्यों किया जा रहा है सर? अगर आप देखोगे तो आजकल के डेट में ये इंडिया के अंदर ट्रेंड बन चुका है। इंडिया में सर पहले कोई इन्वेस्टमेंट करता नहीं था, लेकिन आजकल के डेट में सर जितने लोग जॉब कर रहे हैं सभी लोग सर एसआईपी करना स्टार्ट कर रहे हैं। सभी लोग कुछ ना कुछ पैसा स्टॉक मार्केट में डाल रहे हैं या कोई कहीं ना कहीं ना डाल ही रहे हैं सर, बॉन्ड हो, चाहे रियल स्टेट हो या कहीं ना कहीं सर म्यूचुअल फंड वगैरह या गोल्ड वगैरह में डाल ही रहे हैं। कहने का मतलब ऐसे कि लोग अब एजुकेटेड होते जा रहे हैं सर। तो ये जो सेक्टर है पहले चला ही नहीं था सर, पहले चलता ही नहीं था। आजकल के डेट में डेट में सर जो लोग जो है इन्वेस्टमेंट पे आ रहे हैं कि भाई इन्वेस्टमेंट करना है हमें दस साल के लिए, बीस साल के लिए, तब कुछ बड़ा बेनिफिट देखने को मिलेगा। इस वजह से सर ये सेक्टर पर कोई ध्यान दे ही नहीं रहा और ये लगभग आने वाले बहुत फास्ट ग्रोइंग सेक्टर है सर फाइनेंस में। ऐसे बहुत सारे कंपनी हैं सर, ये तो मैंने आपको छोटा वाला बताया। वेल्थ फर्स्ट मैनेजमेंट अगर देखोगे तो वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। चॉइस इंटरनेशनल वो भी इस कंपनी में काम करता है। आनंद राठी सर वो भी इसमें काम करता है। मतलब सभी सर बहुत बहुत है सर ऐसे। ये कोई रिकमेंडेशन एडवाइस या टिप्स नहीं है, मैं आपको फिर बोल रहा हूँ, आप अपने रिस्क के ऊपर खरीदेगा बेचेगा, क्यों? क्योंकि सर पैसा होगा प्रॉफिट होगा तो आपका, लॉस होगा तो आपका सर। याद रखिएगा, आंख बंद करके सर कुछ कोई काम नहीं करना, ट्रस्ट मत कीजिएगा ब्लाइंडली, मेरे ऊपर भी मत कीजिएगा, मैं दूध का दूल्हा नहीं हूँ सर, मेरे से भी मिस्टेक हो सकता है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना demat account angel में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर demat account सर बिल्कुल फ्री में ओपन होगा, बिल्कुल फ्री में, ठीक है। अब तो सर इन्होंने आईपीएल के साथ भी पार्टनरशिप कर लिया है, जो कि बहुत बहुत अच्छी बात है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाके अपने demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं सर, बिल्कुल बिल्कुल फ्री में सर।